हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z2s Android mobile phone में आप जो है accessibility menu setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं। और ये accessibility menu setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी का ये ऑप्शन मिलेगा, इसे सेलेक्ट करना है। अब आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में accessibility menu का ये ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब आपको accessibility menu के इस पेज में यूज सर्विस के ठीक सामने आपको एक बटन दे रखा है, इस बटन को सिलेक्ट करना है। तो ये आपका ये पेज ओपन होगा accessibility menu का। इस पेज को आपको ऊपर की साइड में करना है, तो यहाँ पर आपको ये अलाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। अलाउ के इस ऑप्शन पर आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपका ये न्यू पेज आ जाएगा, इस पेज को आप में जो है ये ओके कर देना। ओके करेंगे तो यहाँ पर होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन के देखिए बॉटम साइड पे सबसे नीचे आपका एक ह्यूमन टैब का बटन ऐड हो जाता है, ठीक है। तो यानी कि आपकी ये सेटिंग accessibility setting आपकी इनेबल हो जाती है। अब ये सेटिंग कैसे काम करेगी इनेबल होने के बाद, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी पेज पर होंगे, किसी भी एप्लीकेशन में होंगे, ये सभी जगह सेटिंग काम करेगी। कैसे? आप ये जो ह्यूमन टैब का बटन ऐड हो गया आपके मोबाइल फ़ोन में, इसे आपको सेलेक्ट करना है, तो आपका ये पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। इस पेज में आपको काफ़ी सारे ये ऑप्शंस मिल जाते हैं, ठीक है। तो इन ऑप्शंस में से आप जिस पे भी आप सिलेक्ट करेंगे तो वो ऑप्शन अपना काम करेगा। जैसे मैं इस स्क्रीनशॉट पे मैं सिलेक्ट करूंगा तो मेरे मोबाइल फ़ोन का जो करंट पेज है उसका स्क्रीनशॉट आ जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी। अब मैं आपको इसका एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ इस सेटिंग को ढूंढने का। आपके मोबाइल फ़ोन में आपको जो है मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है और आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है accessibility menu, ठीक है। accessibility menu आपको यहाँ पर जो है टाइप करना है, तो आपको नीचे ये accessibility menu का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये भी मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का।